paneer tikka नाम लेते ही आपके मुंह में लजीज स्वाद आ गया होगा और साथ ही आपके मुंह में पानी भी आ गया होगा और आपको याद आता होगा कि कब आखिरी बार इसे टेस्ट किया था। ये टेस्ट आपको चाहे जब चाहिए हो घर पर आप आसानी से ले सकते हैं। जी हाँ, इसके साथ ही आपको सुकून भी मिल रहा होगा कि आप इसे घर में बनाने को सीखेंगे आज हमारे द्वारा। आप भले भी अभी तक ना जानते हो कि इसे कैसे बनाया जाता है, पर आज हम आपको बताएंगे कि आप कैसे paneer tikka बनाएं। वैसे आपको उससे पहले भी बता दें कि अगर आप paneer की कोई डिश खाते हैं तो कुछ देर के लिए आप स्ट्रेस से दूर हो जाते हैं और आराम की नींद सोना चाहते हैं तो paneer कमाल की है, जो हमारे तनाव को कंट्रोल कर चैन की नींद भी देता है। तो हो सके आप paneer tikka जो बनाना सीखेंगे उससे पहले आप ये भी जान जाएं कि इसे रात में खाना ज्यादा बेहतर होगा, तो आपको कई फायदे मिल सकते हैं। तो चलिए जल्दी से जानते हैं कि सामग्री के रूप में हमें पनीर टिक्के में क्या चाहिए होगा। paneer हमें 250 ग्राम चाहिए, दही 100 ग्राम आधा कप, नमक स्वाद अनुसार 3/4 छोटा चम्मच, काली मिर्च आधी छोटी चम्मच, मक्खन या घी 2 टेबलस्पून, जीरा पाउडर हाफ छोटी चम्मच, अदरक हाफ इंच पेस्ट बना लीजिए, प्याज एक काटिए, शिमला मिर्च लाल, पीला और हरा ले लीजिए एक एक, टमाटर 2-3 ले लीजिए, चाट मसाला 1 छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर अगर आप चाहें तो 1/4 छोटी चम्मच से कम ले सकते हैं, हरा धनिया 2 टेबल स्पून बारीक कटा हुआ, नींबू 1 4 टुकड़ों में कटा हुआ। अब बनाने की विधि क्या है, इसकी recipe हम आपको बता दें। सबसे पहले आप 250 ग्राम paneer लें और paneer को चौकोर टुकड़ों में काट लें और तो और इसे अच्छे से धो लें। अब आप टमाटर और शिमला मिर्च को अच्छे से धोकर उनको paneer जितने साइज के टुकड़ों में काट लीजिए। आखिर में आप प्याज को भी उतने साइज में काट लीजिए और एक प्लेट में रखिए। दही को फेंट कर नमक, काली मिर्च और आधा अदरक का पेस्ट मिला लीजिए। paneer के टुकड़े, शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज को दही में डालकर मिलाइए। आधे घंटे के लिए ढककर रख दीजिए। दही से paneer के टुकड़े निकालिए, प्लेट में लगाइए, 1-2 घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। अब स्टेप 2 में आपको क्या करना है, tikka सेकना है। आप एक नॉन स्टिक कढ़ाई या तवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। tikka सेकने के लिए उसमें मक्खन डालकर गर्म कीजिए। अब इस स्टिक को लीजिए और बारी बारी से प्याज, paneer, शिमला मिर्च और टमाटर को उसमें लगाइए और उसको गर्म तवे पर धीमी आंच में 10 से 12 मिनट के लिए पलटकर सेकते रहें। आपका paneer tikka बनकर तैयार हो गया। सर्व करते हैं। आप इसमें अगर इसे आप सर्व करना चाहते हैं तो नींबू का रस और चाट मसाला छिड़क कर खाएंगे तो आपको अच्छा सा फायदा मिलेगा और टेस्ट भी मिलेंगे। तो अब तो आप बनाना सीख गए paneer tikka. cureyen health की रिपोर्ट।